बात में हम इक लड़के जैक्सन को देखते हैं जो पंकी से रसी बान रही थी वो अपने जिंदगी से बहुत तंगा चुकी थी अब रसी यानी फांसी के फंडे को अपने गले में डाल लेती है लेकिन शायद अभी उसका मरना लिखा नहीं था क्योंकि तबी रसी तोट जात है कातमे पर जिसका नाम सैम था काम से घर आने में आज उसे देर हो गई ती इसलिए उसकी वाइफ पूछ ती है कि आज तुम लेट क्यों हो गई क्या बात है जिस पर समप जवाब लेता है वो बस आफिस में काम ज्यादा ही था इसे वजह से देर हो गई जैक्सन जमीन पर बैटकर रोने लगी क्योंकि मरने से वो बच जो गई थी फिर वो मेसेज करती है सैम को जब सैम अपने मुबाइल में देखता है कि जैक्सन नाम की लड़की मुझे मेसेज कर रही है और खुद को मेर सकते हैं जिस पर सैम राजी हो गया और वो अपनी वाइफ को किसी ज्रूरी काम का बहाना बनाकर उसे मिलने के लिए निकल जाता है इन्होंने पार्क में मिलने का प्लैन बनाया जहां पहले जैक्सन पहुंच जाती है पिर जब सैम आया तो वहां उदास प्रिशान जैक्सन को देखता है और उससे पोशने लगा किया तुम ही जैक्सन हो तब उसकी हां बोलने पर सैम उसके पास बैठ गया और यह दोनों बातें करने लगते हैं जैक्सन उसे बताती है कि हां मैं आपके पहली वाइफ में से बेटी हूं आप लोगों ने जब शादे की थी तो मेरी म प्रेग्नेंट हो गई लेकिन जब तक की बात वो आपको बताती काफी देर हो गई क्योंकि आप दोनों अलग हो चुके थे हलांके अब मेरे और मों के तालुक भी अच्छे नहीं रहें वो मुझे छोड़कर अलग रहती है अब सैम उसकी बातें सुनतो रहा था लेकिन इन बेटी की फिक्र भी हो रही थी पर वो क्या करता जैक्सन के लिए कोई फैसला भी नहीं ले सकता अब वो से ये कहकर जाने लगा कि ठीक है बिटा अपना ख्यार रखना हम फिर मिलेंगे लेकिन जैसे हो जाने लगा ये दुनों एक आदमी को आता हुआ देखते हैं जिसने पैंट कोर पहना हुआ था और वो बड़ी तेजी से आगे बढ़ रहा था वो आदमी एक बच्ची के पास गया और अचानक उसका बड़ा सा मूँ खुल जाता है वो अपने बड़े से मूँ में बच्ची का सर रखता है और पिर ऐसे ही सारा उसे मूँ में लेकर निगल जा और वापिस अपने अपने घर आ गए अब जैक्सन को अपने आंकों पर यकीन ही नहीं आ रहा था कि मैंने एक अजीब बड़े मूँ वाले आदमी को देखा इसलिए वो इंटेनेट पर उसके बारे में सर्च करती है लेकिन वहां भी उसे कोई जानकारे नहीं मिलती अब त उसके तरह बढ़ने लगता है जैक्सन को निगलने के लिए पर वो एक रोड लेकर उसके मूँ मारती है और उसे साइट पर करके वहां से भाग जाती है और सेड़ा सेम के घर आ गई घर में अंधेरा था वो सेम से बात करने लगती है कहती है कि अब वो हमारे पीछे पढ़ उसकी बात पर सेम की वाइफ को भी एकीन नहीं आता पर तब उसे बाहिर किसी की आहट में सूस होती है उसने जब परदा हटागर देखा तो वहां पार्क वाला आदमी था जो उनके घर की तरफ ही बढ़ रहा था उसे देकर जैक्सन बताती है कि यही तो है वो बड़े मू कि हम मेरे एक दोस्त के घर जाएंगे कि वो इस तरह के अजीब लोगों के बारे में काफी कुछ जानता है अब इसी बीच सेम की वाइफ उसे कॉल करती है क्योंकि उसे अपने हिस्बेंट की फिक्र हो रही थी लेकिन सेम फो नहीं उठाता बलकि उसे अपने लोकेशन दोस्त भी लेकिन उसे थोड़ी बहुत होश थी जैक्सन अपने दोस्त को उस बड़े मुवाले आदमें के बारे में बताती है और उसका नाम रखती है चॉंपी अपने साथ बाहिर ले आए और उसे गाड़े में बिठा कर अपने साथ ले जाने लगते हैं वो इनसे जैक्सन गाड़े रोकर उस बच्ची के पास जाती है जो काफी घबराई होई थी जैक्सन उसे पूछती है कि तुम्हे क्या हुआ और उस दिन तुम्हारे साथ उस आदमी ने क्या किया था तुम उसके अंदर से कैसे निकल कर बाहिर आ गई पर वो लड़की उसे ठीक सी को कोई जवाब नहीं देती अब तभी जैक्सन और सैम एक बार फिर चॉंपी को अपनी दर्फ आता हुआ देखते हैं वो काफी डर गए इस बार वो बच्ची को भी अपने साथ गाड़े में बिठाकर वहां से भाग जाते हैं पर लोग दुबारा से जैक्सन की दोस्के घर अगए अंदर जब आये तो सैम जैक्सन से बात करने जाता है लेकिन उन्होंने देखा कि वो तो नशा ले रही है तो ने गुसाया इसलिए वो जैक्सन की हाग से नशी का पैक्रिक लेकर सारा नीचे किरा देती हैं इस पर जैक्सन से कहती है कि डैड आपको उन्ताज़ा न इकलने से मना कर देती है तब सेम बच्ची को प्यार से मना कर गाड़ी से बाहिर लेकर आए और उसे गोद में उठाकर घर के अंदर ले आते हैं जैक्सन को वहाँ एक किताब मिलती है जिसमें दूसरी दुनिया की अजीब गुरिब क्रियेचर्स और मॉंस्टर्स की बारे में होश आया तो वह जैक्सन को बताता है कि मुझे ऐसे मैसूस हो रहा था जैसे मुझे कोई काटने की खाने की कोशिश कर रहा है जैक्सन की ताब फिर से देखने लगी जहां आखिरकार अब उसे उस मॉंस्टर के बारे में पता चल गया था जो लोगों को खा जाता है अब त जैक्सन को बहुत बुरा लगा और वो अपने डेट से नराज होकर यहां से जाने लगी पर तब इन्हें बाहर किसी की आवास सुनाई दी तो वह और कोई नहीं बलके चौंपी था जो अब इनकी तरफ ही बढ़ रहा था लेकिन इस बार को डरते नहीं बलकि हिम्मत करके उ सैम उसे पूछता है कि तुमारे साथ मसला क्या है और उस चोटी बच्ची ने मुझे काटने की कोशिश क्यों की और मेरे पैर को ऐसा क्यों बना दिया आखिर जैक्सन भी उससे पूछती है क्यों हमारे पेचे पड़े हुए हो चाहते क्या हो हम से तब चौंपी नेचे बै पेट में चला जाता है अंदर जाकर यह देखते हैं कि मुझे सासाथ उसका तो पेट भी बहुत बड़ा अलगी की संगा है जहां यह लोग चौंपी की आवास सुनते हैं जो इनको वेलकम करता है वो फिर ने बताता है कि मैं असल में यहां एक शेतान को पकड़ने आया हू और अब हमने उस शेतान को डून कर खत्म नहीं किया तो सैम बिलकुल उस चोटी बच्ची जैसा बन जाएगा यानि उसका क्लोन डुपलिकेट तो अब यहां इन दोनों को सारी बास समझ आ जाती है कि असल में चौंपी ने पार्क वली बच्ची को क्यों निगला था बच् में खुश थे कि थैंक गौड इसनी हमें कोई नुकसान नहीं पुंचाया और वो इनकी और बाकिस सब की मदद ही कहना चाह रहा था और यह लोग उसे ही गला समझ रहे थे चौंपी यहां से जाने लगा लेकिन तबी गाड़ी लेकर सेम की वाइफ आ जाती है और वो गाड़ी चौंपी के ओपर चड़ा देती है वो बुरे तरह कुछला गया और ऐसे मौँ खुली हालत में उसकी मौत हुचाती है अब यह देकर जेक्सन काफे दुकी हो गई वो उसकी लाश के पास आकर बैट गई और उदास होते हुए कहती है कि चौंपी तो हमारी मदद करना चाहता था लेकिन यह तो मर गया अब हम क्या करेंगे तब सेम की वाइफ कहती है कि पुलिस को बला लेते हैं पर जेक्सन और सेम इस बास से इंकार करते हैं क्योंकि वो कोई नया खत्रा मौल नहीं लेना चाहते थे जिसके बाद वो चौंपी की लाश को सेम के दोस्की गाड़ी के डिगे में रखते हैं होटल आकर जेक्सन सेम को कहती है कि डैट आप अपनी वाइफ से कितना डरते हैं क्या इनके गुला में अब ये बास सुनकर सेम को बहुत बुर बनाकर ये आइडिया जेक्सन को पसेंड नहीं आता कहती है डैट आपको क्या लगता है वो प्यार से हमारे बात मानेगी उसका जो हल है हमें वो ही करना है बच्ची को मारना है तकि वो शेतान भी खत्म जाए अब वो बच्ची एक लड़की के पास गई और उससे बहाने से मदद मांगती है ताकि उसे भी काट कर अपने जैसा बना ले और अब ये दिनों गाड़े में बैटकर निकल गए बच्ची से बात करने के लिए रास्ते में सैम कहती हैं कि मैं अपने प्यार की वज़से ये मैसूस कर सकता हूं कि वो बच्ची यहीं आस पास है अब इससे परिच इन्हें वो बच्ची देख चाती हैं जिसके साथ वहां उसे जैसी दो और बच्ची को पकड़ लेती हैं और उसे बिगी में डालने की कोशिश करने लगी पर उन्हें ऐसा करते हुए एक आदमी देख लेता है वो सोचता है कि ये लोग बच्ची को अगवाद कर रह पर इससे पहले वो ऐसा करता जैक्सन उस पर हमला कर देती है उस पर जपट पड़ी और काफी मारती है जिस वज़से आदमें को यहां से भागना पड़ता है और यह दिनों भी गाड़ी में बैटकर यहां से निकल जाते हैं डिगी में इन्होंने बच्ची को बंद किया चोड़ी तिर बाद जब जैक्सन घर से बाहिर देखती है तो वहां बच्ची के बहुत सारी क्लोंस थे जो इनके घर की तरफ ही बढ़ रहे थी यहां जैक्सन उन सबको कहती है कि हमें इस बच्ची को टॉर्चर करना चाहिए लिगे हो सकता है जिब इससे टॉर्चर किया जाएं तो बागे क्लोंस भी तकलीफ मेसूस करें और यहां से चले जाएं पर सैम इसके लिए मना कर देता है बाहिर वो सारे क्लोंस घर के पास आ गए थे वो अंदर आने वाली हर खिड़की दरवाजों को खोल कर अंदर घुश जाती है तब बाहिर जैक्सन का दोस्त भी गया था लेकिन वो गारे से बाहिर नहीं आ सकता था क्योंकि उसके चारों तरफ भी बच्ची की क्लोंस थे अब जैक्सन अपने दोस्त को कॉल करती है वो पूछता है कि अब मुझे क्या करना होगा वो जवाब देती है कि तुम हमारे लिए जादो एक दाइरा बनाओ तकि ये ग्लोंस हमें नुकसान ना पहुंचा सके उसके दोस्त कहता है कि मुझे कोई जादो एडरा बनाने नहीं आता मैं कुछ जादो कर थोड़ी ना हूँ अंदर सैम देखता है कि कुछ ग्लोंस ने उसकी वाइफ पर हमला करके उसे पकड़ा हुआ है और लिटा कर वो उसके के डिगी कोलने का कहती है उसने जैसे गाड़ी के डिगी कोली जैकसन एक क्लोन को पकड़कर उसे चॉंपी के मूं में डाल देती है लेकिन तब एक दोसरी क्लोन जैकसन को पकड़ लेती है और उसे भी चॉंपी के मूं में फैंक देती है सैम और उसकी वाइफ एक जगा प बची रोते हएवी उसे सारी गो ERBut old जो सब की सब मेरे जैसे बन रहे इस से पहले वो मेरे अंदर भेज़ दो मैं उस शेतान से लड़ने के पूरी कोशिश करूँगी जो कहकर वो बच्ची के कले से लग जाती है और उसके अंदर का शेतान निकल कर अब जैकसन के अंदर चला जाता है ऐसा होते ही वो सारी कलोंस जो बच्ची जैसे दिख रहे थी अब वो जैकसन जैसे दिखने लगते हैं जैकसन अपने होश में थी वो शेतान से लड़ती है और उन सबी कलोंस को चॉंपी के पेट में आने पर मचपूर करती है और अब जैसे जैसे वो सारी कलोंस चॉंपी के म कि पदत करता है उस शेतान को बड़े ताकत लगाकर जैक्सन की अंदर सी बाहर निकाल देते हैं और वह यहां से इस दुनिया को चौड़कर निकल जाता है पर जाते जाते उसने बाहर जाने कर रास्ता बन कर दिया था इसलिए अब ये दोनों बाप बेटी यहां से बाहर नहीं निकल सकते थी पर तब बाहर से सैम की वाइफ और जेक्सन कर दोस्त एक रसी की मदद से रास्ता बनाती है और इन दोनों को सही सलामत बाहर निकाल लेती है एक दूसरे से मिलकर ये सारे लोग बहुत खुश हो गई थी और वो बच्ची जिसके अंदर से अब शेतान हमेशे के लिए निकल चुका था वो भी अपने मॉम बेट को वापिस असले रूप में देकर काफी कुश हो जाती है यहां सेम जेक्सन को कहता है मिरी बेटी मज़े माफ करना इतनी साल में तुमसे दूर रहा और तुम्हारे बारे में पता भी नहीं लगवा पाया तुम्हारे डिप्रेशन के वज़ा मैं हूँ मेरी बच्ची मुझे माफ कर दो आएंता के बार तुम्हारा ख्याल मैं ही रखूँगा यह कहकर वो जस्पार्थी हो गए और जेक्सन को गले से लगा लेते है अपने बाप का यह प्यार देकर वो भी रो देती है और यहां उसके वाइफ ने भी जेक्सन को अपना लिया था अपने बेटी के तोर पर और इस तरह उनके फैमली पूरी हो गए थी इस फिल्म की भी यहीं पर हैपी एंडिंग हो जाती है